Hello friends, math reasoning GK के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ हम डिस्कस करेंगे science के top 30 most important questions जो पिछले Exam में बार बार पूछे गए हैं। फ्रेंड्स, आपका एक लाइक एंड कमेंट हमारे अंदर फिर से एक नई वीडियो बनाने की एनर्जी देता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड कमेंट करें। यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज का हमारा पहला question कह रहा है, निम्न में से किसमें कोबाल्ट पाया जाता है? Option A haemoglobin, option B chlorophyll, option C vitamin B twelve, option D cisplatin. तो फ्रेंड, इस question का आंसर होगा option C vitamin B twelve. Vitamin B twelve के अंदर कोबाल्ट पाया जाता है। इसका दूसरा नाम कोबालामिन भी है दोस्तों। हीमोग्लोबिन लाल रुधिर कणिकाओं में पाया जाता है जिसके अंदर आयरन उपस्थित रहता है। ठीक इसी प्रकार क्लोरोफिल हरी पत्तियों में पाया जाने वाला हरित लवक है जिसके अंदर मैग्नीशियम पाया जाता है दोस्तों। और सिस्प्लाटिन एक प्रकार का एंटी कैंसर एजेंट है जिसके अंदर प्लेटिनम धातु उपस्थित रहती है। इसका प्रयोग कैंसर के इलाज के लिए कीमोथेरेपी में किया जाता है। तो इस question का आंसर हो गया हमारा option C vitamin B twelve. Next question देखते हैं फ्रेंड। ये question कह रहा है किस रेडियो समस्थानिक का प्रयोग कैंसर के इलाज में किया जाता है? Option A potassium forty, option B iodine one thirty one, option C phosphorus thirty two, option D cobalt sixty, option E carbon fourteen, option F sodium twenty four. तो फ्रेंड, इस question का आंसर होगा ऑप्शन डी कोबाल्ट 60 रेडियो समस्थानिक का प्रयोग कैंसर के इलाज में किया जाता है। ठीक इसी प्रकार आयोडीन 131 रेडियो समस्थानिक का प्रयोग घेंघा रोग के इलाज में किया जाता है। ऑप्शन सी फॉस्फोरस 32 का प्रयोग दोस्तों ल्यूकेमिया की थेरेपी में किया जाता है। फ्रेंड्स, ल्यूकेमिया एक प्रकार की ब्लड से रिलेटेड बीमारी होती है जिसके अंदर हमारे खून के अंदर डब्ल्यूबीसी की मात्रा यानी उसकी संख्या अनियंत्रित हो जाती है, इसको ल्यूकेमिया कहा जाता है और इसकी थेरेपी में फॉस्फोरस 32 रेडियो समस्थानिक का प्रयोग होता है। ठीक इसी प्रकार सोडियम 24 का यूज हम ब्लड सर्कुलेशन को ट्रेस करने में करते हैं, तो ये भी आपको अच्छे से याद रखना है। फ्रेंड्स, कार्बन 14 और पोटेशियम 40 इन दोनों का इस्तेमाल हम डेटिंग में यूज करते हैं, अर्थात किसी वस्तु की आयु का निर्धारण करने में इन दोनों समस्थानिकों का यूज करते हैं। जहां पर पोटेशियम 40 का यूज हम जियोलॉजिकल डेटिंग के अंदर करते हैं। जियोलॉजिकल यानी भूवैज्ञानिक डेटिंग, जैसे चट्टानों की आयु का निर्धारण करना हो तो वहां पर पोटेशियम 40 का इस्तेमाल करते हैं।
तथा कार्बन 14 का इस्तेमाल हम आर्कियोलॉजिकल डेटिंग यानी पुरातात्विक डेटिंग के अंदर करते हैं, जिसके अंदर किसी जीवाश्म की आयु का निर्धारण करना हो या कोई पुरातात्विक महत्व की कोई चीज़ें हैं उनकी आयु का निर्धारण करना हो तो वहाँ पर हमें कार्बन 14 रेडियो समस्थानिक का प्रयोग करना होता है। तथा पोटेशियम 40 का यूज चट्टानों की आयु का निर्धारण करने में किया जाता है। तो इन दोनों में बहुत कन्फ्यूजन है, इसको आप अच्छे से ध्यान रखिए। तो हमारे इस question का आंसर क्या हो गया? ऑप्शन डी कोबाल्ट 60। ठीक इसी प्रकार अगला question देखते हैं। ये question कह रहा है नियासिन विटामिन का प्रमुख कार्य है। ऑप्शन ए बालों की वृद्धि करना, ऑप्शन बी लोहे के अवशोषण को बढ़ाना, ऑप्शन सी मांसपेशियों को मजबूत करना, ऑप्शन डी धमनियों के स्थूलन को कम करने में सहायता करना। तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी नियासिन विटामिन अर्थात विटामिन बी थ्री धमनियों के स्थूलन को कम करने में सहायता करता है और बालों की वृद्धि करने में विटामिन बी सेवन सहायक होता है फ्रेंड, जिसको हम बायोटीन कहते हैं। हमारे शरीर में लोहे के अवशोषण को बढ़ाने का काम विटामिन सी करता है, जिसको एस्कॉर्बिक एसिड भी कहा जाता है। और मांसपेशियों को मजबूत करने का काम विटामिन ए करता है फ्रेंड, जिसको रेटिनॉल भी कहा जाता है। तो हमारे इस question का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नियासिन विटामिन का प्रमुख कार्य धमनियों के स्थूलन को कम करने में सहायता करना है। ठीक इसी प्रकार नेक्स्ट question देखते हैं। ये question कह रहा है प्रकाश संश्लेषण में किसका ऑक्सीकरण होता है? ऑप्शन ए सूर्य प्रकाश, option B carbon dioxide, option C जल, ऑप्शन डी क्लोरोफिल। तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी प्रकाश संश्लेषण में जल का ऑक्सीकरण होता है। फ्रेंड ऑक्सीकरण का मतलब होता है किसी यौगिक से ऑक्सीजन जुड़ना या हाइड्रोजन का निकलना। इसी प्रकार अपचयन का मतलब होता है किसी यौगिक से ऑक्सीजन का निकलना या हाइड्रोजन का जुड़ना। तो फ्रेंड प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया एक प्रकार की रेडॉक्स रिएक्शन है दोस्तों। रेडॉक्स रिएक्शन का मतलब है कि जिस रिएक्शन में अपचयन और ऑक्सीकरण दोनों साथ में हो रहे हो। तो फ्रेंड होता क्या है, प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड और जल आपस में प्रकाश की उपस्थिति में रिएक्शन करते हैं और कार्बोहाइड्रेट अर्थात ग्लूकोज और वातावरण में ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं। तो अब यहाँ देखिए दोस्तों, इधर सी ओ टू थी, वो रिएक्शन के बाद में क्या बन गई, कार्बोहाइड्रेट यानी ग्लूकोज बन गया, यानी इसमें देखिए हाइड्रोजन जुड़ रहा है। तो मैंने अभी आपको बताया था कि हाइड्रोजन का जुड़ना क्या कहलाएगा दोस्तों, अपचयन। तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड का क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है। ठीक इसी प्रकार एच टू ओ से ये जा रहा है ओ टू के अंदर, यहाँ पे हाइड्रोजन निकल रहा है बाहर, यानी यहाँ पे एच टू ओ का ऑक्सीकरण हो रहा है। तो दोस्तों प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जल का ऑक्सीकरण होता है और कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन होता है। तो हमारे इस question का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रकाश संश्लेषण में जल का ऑक्सीकरण होता है। ठीक इसी प्रकार नेक्स्ट question देखते हैं।
ये question कह रहा है जब हम भूमध्य रेखा से उत्तर ध्रुव की ओर जाते हैं तो जी गुरुत्वीय त्वरण कैसा हो जाता है? ऑप्शन ए यथावत रहता है, ऑप्शन बी घटता है, ऑप्शन सी बढ़ता है, ऑप्शन डी उपयुक्त कोई भी नहीं। तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन सी, जब हम भूमध्य रेखा से उत्तर ध्रुव की ओर जाते हैं तो गुरुत्वीय त्वरण का मान बढ़ता है। फ्रेंड गुरुत्वीय त्वरण का मान होता है G is equal to G M divide by R square, जहां पर आर उस वस्तु की पृथ्वी के केंद्र से दूरी होती है। तो फ्रेंड आर का मान बढ़ने पर जी का मान घटता है और आर का मान घटने पर जी का मान बढ़ता है। तो फ्रेंड जैसा कि हम जानते हैं पृथ्वी का आकार ध्रुवों पर चपटा होता है, जिस वजह से आर का मान कम हो जाता है। आर का मान कम होने की वजह से जी का मान वहाँ पर बढ़ जाता है। तो यही कारण है यहाँ पे हमारा ऑप्शन सी राइट होगा। इसी प्रकार नेक्स्ट question देखते हैं। ये question कह रहा है वातावरण में प्रकाश रासायनिक धुंध पैदा करने वाला ऑक्सीडेंट है। ऑप्शन ए हाइड्रोकार्बन और nitrate, option B ozone, option C carbon monoxide और nitrate, option D carbon dioxide और नाइट्रेट। तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन ए हाइड्रोकार्बन और नाइट्रेट। फ्रेंड हाइड्रोकार्बन और नाइट्रेट प्रकाश की अल्ट्रावायलेट रेडिएशन के साथ रिएक्शन करते हैं और ओजोन, हाइड्रोजन पेरोक्साइड और पेरोक्सी एसिटिल नाइट्रेट जैसे सेकेंडरी पॉल्यूटेंट बनाते हैं जो प्रकाश रासायनिक धुंध का कंपोनेंट्स होते हैं। दोस्तों प्रकाश रासायनिक धुंध को ब्राउन एयर भी कहा जाता है। तो हमारे इस question का आंसर हो जाएगा हाइड्रोकार्बन एंड नाइट्रेट। ठीक इसी प्रकार नेक्स्ट question देखते हैं। ये question कह रहा है निम्न में से कौन सा प्राकृतिक बहुलक है? Option A bakelite, option B cellulose, option C PVC, option D nylon. तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन बी सेलुलोज एक प्राकृतिक बहुलक है। ये ग्लूकोज के मोनोमर्स का बना होता है तथा हमारी बॉडी सेलुलोज को पचा नहीं सकती है। साथ ही बेकेलाइट एक प्रकार का थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है। दोस्तों थर्मोसेटिंग का मतलब है कि इनको एक बार बनाने के बाद फिर से गर्म करके वापस नहीं बनाया जा सकता। बेकेलाइट का इस्तेमाल दोस्तों इलेक्ट्रिक स्विच बनाने में करते हैं तथा किचन का सामान बनाने में करते हैं। ठीक इसी प्रकार पीवीसी एक प्रकार का थर्मोप्लास्टिक है। दोस्तों थर्मोप्लास्टिक का मतलब होता है कि इनको फिर से गर्म करके बनाया जा सकता है। पीवीसी का इस्तेमाल हम पाइप वगैरह बनाने में करते हैं। और नाइलॉन एक प्रकार का फ्लेक्सिबल और ड्यूरेबल बहुलक है दोस्तों, और इसका इस्तेमाल कपड़े वगैरह बनाने में यूज़ करते हैं। तो इस question का आंसर हो गया हमारा ऑप्शन बी सेलुलोज एक प्राकृतिक बहुलक है। ठीक इसी प्रकार नेक्स्ट question देखते हैं। ये question कह रहा है मानव गुर्दे ह्यूमन किडनी में बनने वाली पथरी प्राय बनी होती है। ऑप्शन ए कैल्शियम ऑक्सलेट की, ऑप्शन बी सोडियम एसीटेट की, ऑप्शन सी मैग्नीशियम सल्फेट की, ऑप्शन डी कैल्शियम की। तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन ए मानव गुर्दे में बनने वाली पथरी कैल्शियम ऑक्सलेट की बनी होती है। फ्रेंड जिसका फॉर्मूला होता है C A C two O four dot H two O और ब्रैकेट के बाहर ये एक्स, ये एक्स का मान दोस्तों वेरी होता रहता है। तो ये कैल्शियम ऑक्सलेट का फॉर्मूला फ्रेंड। इसी प्रकार नेक्स्ट question देखते हैं।
ये question कह रहा है वाहनों के हेडलाइट में किस प्रकार का दर्पण का इस्तेमाल होता है। ऑप्शन ए समतल दर्पण, ऑप्शन बी अवतल दर्पण, ऑप्शन सी उत्तल दर्पण, ऑप्शन डी परवलय दर्पण। तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन बी वाहनों के हेडलाइट में अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि दोस्तों ये अनंत से आने वाले प्रकाश को एक जगह केंद्रित करता है, इनको अभिसारी दर्पण भी कहा जाता है तथा इनका यूज सर्च लाइट में भी करते हैं। जो सेविंग बनाने का मिरर होता है उसके अंदर भी अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। उत्तल दर्पण का प्रयोग दोस्तों हम गाड़ियों के साइड मिरर में करते हैं। तो इस question का आंसर हमारा ऑप्शन बी हो गया। ठीक इसी प्रकार नेक्स्ट question देखते हैं। ये question कह रहा है प्रतिबिंब की ऊंचाई के वस्तु की ऊंचाई से अनुपात को कहा जाता है। ऑप्शन ए परावर्तन का प्रथम नियम, ऑप्शन बी दर्पण सूत्र, ऑप्शन सी रैखिक आवर्धन, ऑप्शन डी पार्श्व प्रतिलोमन या उत्क्रमण। तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन सी प्रतिबिंब की ऊंचाई के वस्तु की ऊंचाई से अनुपात को रैखिक आवर्धन कहा जाता है तथा परावर्तन का प्रथम नियम होता है आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण। दर्पण सूत्र होता है दोस्तों one by F is equal to one upon V plus one upon U, जहाँ पे एफ है दर्पण का फोकस दूरी, वी है दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी, यू है दर्पण से वस्तु की दूरी। तथा ये पार्श्व प्रतिलोमन का मतलब होता है दोस्तों वस्तु का बायां भाग दायां दिखना और दायां भाग बायां दिखना, ये पार्श्व प्रतिलोमन कहलाता है और ये समतल दर्पण के अंदर पाया जाता है। ठीक इसी प्रकार नेक्स्ट question देखते हैं। ये question कह रहा है पीतल निम्नलिखित में से किन का मिश्र धातु है। ऑप्शन ए तांबा और जस्ता, ऑप्शन बी सीसा और टिन, ऑप्शन सी जस्ता और टिन, ऑप्शन डी क्रोमियम और निकल। तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन ए पीतल तांबा और जस्ता की मिश्र धातु है। इसी प्रकार दोस्तों जो सोल्डर धातु होती है वो सीसा और टिन की मिश्र धातु होती है तथा स्टेनलेस स्टील के अंदर क्रोमियम और निकल पाया जाता है। तो इस question का आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए। ठीक इसी प्रकार नेक्स्ट question देखते हैं। ये question कह रहा है लोहे को कठोर और मजबूत बनाने के लिए निम्न में से उसमें क्या मिलाया जाता है। ऑप्शन ए जस्ता, बी तांबा, सी कार्बन, डी सोडियम। तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन सी लोहे को कठोर और मजबूत बनाने के लिए कार्बन का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों लोहे को जंग से बचाने के लिए जस्ते की परत चढ़ाई जाती है जिसको गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। ये question भी बहुत ज़्यादा बार पूछा गया Exam में, तो इसको भी आप याद रखें। तो इस question का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी कार्बन। ठीक इसी प्रकार अगला question देखते हैं। ये question कह रहा है निम्न में से किसे कोशिका की प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। Option A ribosome, option B lysosome, option C mitochondria, option D nucleus. तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन ए राइबोसोम को कोशिका की प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है क्योंकि ये प्रोटीन संश्लेषण का कार्य करता है। इसी प्रकार लाइसोसोम को फ्रेंड आत्मघाती थैली या सुसाइडल बैग्स कहा जाता है क्योंकि ये सबसे पहले हाइड्रोलिटिक एंजाइम को रिलीज करती है, फिर खुद ही अपनी कोशिकाओं को नष्ट कर देती है।
उसके बाद माइटोकॉन्ड्रिया को दोस्तों कोशिका का शक्तिगृह या पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है, क्योंकि ये कोशिका के श्वसन के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। इसी प्रकार न्यूक्लियस को कोशिका का कंट्रोलर कहा जाता है, क्योंकि ये कोशिका की सभी गतिविधियों को कंट्रोल करता है। तो हमारे इस question का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राइबोसोम कोशिका की प्रोटीन की फैक्ट्री कहलाता है। इसी प्रकार नेक्स्ट question देखते हैं। ये question कह रहा है स्टील में कितना कार्बन होता है। ऑप्शन ए 0.1 से 2%, ऑप्शन बी 7 से 10%, ऑप्शन सी 10 से 15%, ऑप्शन डी शून्य। तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन ए स्टील में 0.1 से 2% कार्बन पाया जाता है। फ्रेंड जो कार्बन स्टील होता है उसको दो कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है, एक होता है माइल्ड कार्बन और एक होता है हाई कार्बन स्टील। तो माइल्ड कार्बन स्टील के अंदर दोस्तों 0.02 से 0.25% तक कार्बन पाया जाता है। और जो पिटवा लोहा होता है वो कार्बन स्टील का ही एक उदाहरण है दोस्तों, जो लोहे का सबसे शुद्धतम रूप है। इसके अंदर 0.12 से 0.25% कार्बन पाया जाता है। इसी प्रकार जो हाई कार्बन स्टील होता है इसके अंदर 0.2 से 2.1% तक कार्बन उपस्थित रहता है। और इससे ज़्यादा आगे जाने पर हमको कास्ट आयरन मिलता है, जिसके अंदर 2 से 3% तक कार्बन उपस्थित रहता है और इस कास्ट आयरन को ही ढलवा लोहा कहा जाता है। तो फ्रेंड ये डेटा आपको याद रखने हैं, कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। तो इस question का आंसर हो गया ऑप्शन ए स्टील कार्बन में कितना होता है 0.1 से 2%। इसी प्रकार नेक्स्ट question लेते हैं दोस्तों। ये question कह रहा है ध्वनि की तीक्ष्णता किस पर निर्भर करती है। ऑप्शन ए आयाम, ऑप्शन बी आवृत्ति, ऑप्शन सी गति, ऑप्शन डी दिशा। तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन बी ध्वनि की तीक्ष्णता आवृत्ति पर निर्भर करती है। आवृत्ति के बढ़ने के साथ ध्वनि की तीक्ष्णता बढ़ती है और आवृत्ति के घटने के साथ ध्वनि की तीक्ष्णता घटती है। तो फ्रेंड तीक्ष्णता का मतलब होता है कि आवाज़ कितनी मोटी है, कितनी पतली है। तो फ्रेंड इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट question देखते हैं। ये question कह रहा है एक साधारण घड़ी गर्मी में सुस्त हो जाती है क्योंकि पेंडुलम की लंबाई ऑप्शन ए बढ़ जाती है इसलिए दोलन काल बढ़ जाता है, ऑप्शन बी बढ़ जाती है इसलिए दोलन काल घट जाता है, ऑप्शन सी घट जाती है इसलिए दोलन काल घट जाता है, ऑप्शन डी घट जाती है इसलिए दोलन काल बढ़ जाता है। फ्रेंड इसका आंसर होगा ऑप्शन ए एक साधारण घड़ी गर्मी में सुस्त हो जाती है क्योंकि पेंडुलम की लंबाई बढ़ जाती है इसलिए उसका दोलन काल भी बढ़ जाता है। फ्रेंड जो दोलन काल है वो टी बराबर होता है two pi under root L upon G, जहाँ एल है पेंडुलम की लंबाई। तो फ्रेंड जब गर्मी पड़ती है तो लंबाई क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। जब लंबाई बढ़ेगी दोस्तों तो यहाँ सीधे सीधे जो दोलन काल है वो लंबाई के समानुपाती है। इसका मतलब जब लंबाई बढ़ेगी तो दोलन काल भी बढ़ेगा और यही कारण होता है कि घड़ी सुस्त हो जाती है, धीरे धीरे चलना शुरू हो जाती है। तो ऑप्शन ए हमारा राइट हो जाएगा, पेंडुलम की लंबाई बढ़ जाती है इसलिए दोलन काल बढ़ जाता है। ठीक इसी प्रकार अगला question देखते हैं।
ये question कह रहा है गर्मियों में रेगिस्तानी क्षेत्र में मृग तृष्णा का बनना एक दृष्टि प्रतिभास यानी ऑप्टिकल फिनोमिना के कारण होता है, जिसे कहा जाता है। ऑप्शन ए परावर्तन, ऑप्शन बी अपवर्तन, ऑप्शन सी विकिरणन, ऑप्शन डी अंतर्क्षेप। तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन बी, ऐसा अपवर्तन के कारण होता है। फ्रेंड्स मृग तृष्णा का प्रमुख कारण पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है तथा जो अपवर्तन है वो इसका सहायक कारक होता है। तो इन दोनों चीज़ों को आप याद रखिए, दोनों चीज़ें पूछी जाती है। तो प्रमुख कारण इसका पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है तथा सहायक कारक इसका अपवर्तन होता है। दोस्तों ये एक ऑप्टिकल फिनोमिना है जो दूर से पानी होने का भ्रम पैदा करता है, लेकिन एक्चुअल में पानी होता नहीं है। It is an illusion. तो फ्रेंड इसका आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी अपवर्तन। ठीक इसी प्रकार नेक्स्ट question देखते हैं। ये question कह रहा है ताप बढ़ने पर किसी धारावाही चालक की विद्युत वहन करने की क्षमता ऑप्शन ए घटती है, ऑप्शन बी बढ़ती है, ऑप्शन सी चालक के पदार्थ पर निर्भर करती है, ऑप्शन डी अपरिवर्तित रहती है। तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन ए घटती है। ताप बढ़ने पर किसी धारावाही चालक की विद्युत वहन करने की क्षमता घटती है। ऐसा इसलिए होता है दोस्तों, किसी भी चालक का जो प्रतिरोध होता है वो आर बराबर होता है रो एल अपॉन ए, जहाँ पे दोस्तों एल चालक की लंबाई होती है और ए उसका क्षेत्रफल होता है दोस्तों। तो जब ताप बढ़ेगा दोस्तों तो चालक की लंबाई बढ़ेगी और लंबाई बढ़ने के साथ उसका प्रतिरोध भी बढ़ेगा। इस वजह से दोस्तों जब प्रतिरोध बढ़ता है तो उसकी करंट कैरिंग कैपेसिटी यानी विद्युत को वहन करने की क्षमता उसकी घट जाएगी और इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए। इसका जस्ट विपरीत दोस्तों अर्धचालक के अंदर ताप बढ़ाने पर उनकी विद्युत वहन करने की क्षमता बढ़ती है। तो दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। इसी प्रकार अगला question लेते हैं। ये question कह रहा है एक व्यक्ति पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा पर अधिक ऊंचा उछल सकता है, क्यों? ऑप्शन ए चंद्रमा का कोई वायुमंडल नहीं है, ऑप्शन बी चंद्रमा का गुरुत्व कम है, ऑप्शन सी चंद्रमा का तल कोमल है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, एक व्यक्ति पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा पर अधिक ऊंचा उछल सकता है क्योंकि चंद्रमा का गुरुत्व कम है। फ्रेंड किसी भी व्यक्ति का या वस्तु का भार उसके द्रव्यमान और गुरुत्वीय त्वरण के गुणा के बराबर होता है। तो फ्रेंड क्या होता है, चंद्रमा का जो गुरुत्वीय त्वरण है वो पृथ्वी की अपेक्षा कम है, उसकी वजह से वहाँ पर व्यक्ति का भार कम हो जाएगा और कम भार होने की वजह से वो अधिक ऊंचा उछल सकता है। तो हमारा ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। इसी प्रकार नेक्स्ट question देखते हैं फ्रेंड। ये question कह रहा है विद्युत चुंबक इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाया जाता है। ऑप्शन ए मृदु इस्पात यानी soft iron core, option B steel core, option C soft iron core में चारों ओर धारा प्रवाहित करके, ऑप्शन डी स्टील कोर में चारों ओर धारा प्रवाहित करके। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन सी विद्युत चुंबक या इलेक्ट्रोमैग्नेट को सॉफ्ट आयरन कोर में चारों ओर धारा प्रवाहित करके बनाया जाता है। सॉफ्ट आयरन कोर इसलिए इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों क्योंकि इसकी सबसे बेस्ट मैग्नेटाइजिंग और डीमैग्नेटाइजिंग प्रॉपर्टी होती है। इसका मतलब है दोस्तों कि जैसे ही विद्युत अप्लाई करते हैं तो वो आसानी से चुंबकित हो जाता है और विद्युत हटाते ही वो आसानी से विचुंबकित हो जाता है। तो, तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। और जो परमानेंट मैग्नेट होते हैं यानी स्थायी चुंबक होते हैं दोस्तों वो स्टील कोर के बने होते हैं। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है, तो याद रखें स्थायी चुंबक या परमानेंट मैग्नेट को स्टील कोर यानी इस्पात कोर का बनाया जाता है। इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है किसी मनुष्य के लिए स्वच्छ हवा की कितनी मात्रा आवश्यक है। ऑप्शन ए 1000 घन सेंटीमीटर वायु प्रति 20 मिनट, ऑप्शन बी 1000 घन सेंटीमीटर वायु प्रति 20 सेकेंड, ऑप्शन सी 1000 घन सेंटीमीटर वायु प्रति 10 मिनट, ऑप्शन डी 1000 घन सेंटीमीटर वायु प्रति 10 सेकेंड। तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी किसी मनुष्य के लिए स्वच्छ हवा की मात्रा 1000 घन सेंटीमीटर वायु प्रति 10 सेकेंड आवश्यक है। दोस्तों ये एक तरह का स्टैटिक डाटा है जो आपको याद रखना है, एग्जाम में बार बार ये रिपीट हो चुका है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी 1000 घन सेंटीमीटर वायु प्रति 10 सेकेंड। इसी प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है मोहर लवण का रासायनिक सूत्र है। Option A calcium hydroxide, option B calcium carbonate, option C calcium sulphate hemihydrate, option D calcium oxide, option E ferrous sulphate diammonium sulphate hexahydrate, option F calcium sulphate dihydrate. तो फ्रेंड इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन ई मोहर लवण ferrous sulphate di ammonium sulphate hexahydrate को कहा जाता है। साथ ही दोस्तों कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को बुझा हुआ चूना या कास्टिक चूना कहा जाता है। कैल्शियम कार्बोनेट को संगमरमर का रासायनिक सूत्र कहा जाता है तथा कैल्शियम ऑक्साइड को क्विक लाइम या साधारण चूना या बिना बुझा हुआ चूना के नाम से भी जाना जाता है। तथा दोस्तों जो कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट है दोस्तों इसको जिप्सम कहा जाता है और इसको गर्म करने के बाद इसमें से जल के कुछ अणु निकल जाते हैं और आधा अणु बचता है जो बनता है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, जिसको प्लास्टर ऑफ पेरिस के नाम से जाना जाता है। तो फ्रेंड इन सारे डाटा को आपको याद रखना है, इनमें से हर बार कुछ ना कुछ एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसी प्रकार अगला क्वेश्चन लेते हैं फ्रेंड। ये क्वेश्चन कह रहा है यदि वायुमंडलीय अपवर्तन नहीं होता तो सूर्योदय और सूर्यास्त के स्पष्ट समय के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। ऑप्शन ए सूर्योदय बाद में होगा और सूर्यास्त पहले होगा, ऑप्शन बी सूर्योदय पहले होगा और सूर्यास्त बाद में होगा, ऑप्शन सी दोनों पहले होंगे, ऑप्शन डी दोनों बाद में होंगे। तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन ए सूर्योदय बाद में होगा और सूर्यास्त पहले होगा। ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि अपवर्तन के कारण हमको सूर्योदय दो मिनट पहले दिख जाता है और सूर्यास्त हो जाने के बावजूद हमको दो मिनट तक सूर्यास्त होता हुआ दिखता है। ये सब घटना अपवर्तन की वजह से होती है। तो जब अपवर्तन नहीं होगा तो सूर्योदय हमको बाद में होता हुआ दिखेगा और सूर्यास्त पहले हो जाएगा। तो हमारा आंसर ए सही है। इसी प्रकार नेक्स्ट question लेते हैं फ्रेंड। ये question कह रहा है फसलों पर डीडीटी के छिड़काव से प्रदूषित होता है। ऑप्शन ए वायु तथा जल, ऑप्शन बी वायु मृदा तथा जल, ऑप्शन सी वायु तथा मृदा, ऑप्शन डी सिर्फ वायु। तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन बी फसलों पर डीडीटी के छिड़काव से वायु मृदा तथा जल तीनों प्रदूषित होते हैं। फ्रेंड ये question एज इट इज कितने ही Exam में बार बार पूछा जा चुका है। यहाँ पर डीडीटी की फुल फॉर्म होगी दोस्तों डाई क्लोरो डाईफेनिल ट्राईक्लोरोएथेन। हालांकि ये एक स्थायी यौगिक है फ्रेंड, लेकिन ये बहुत आसानी से इवेपोरेट हो जाता है हवा में, इस वजह से ये श्वसन संबंधी बीमारियों का कारण बनता है। इसी प्रकार अगला question देखते हैं फ्रेंड। ये question कह रहा है निम्न में नीला थोथा ब्लू विट्रोल का रासायनिक सूत्र है। Option A zinc sulphate with seven H two O, option B silver nitrate, option C silver chloride, option D copper sulphate with five H two O. तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा option D copper sulphate with five H two O को नीला थोथा या ब्लू विट्रोल के नाम से जाना जाता है। साथ ही दोस्तों zinc sulphate with seven H two O को सफ़ेद थोथा या व्हाइट विट्रियोल के नाम से भी जाना जाता है तथा सिल्वर नाइट्रेट को लूनर कास्टिक कहा जाता है और सिल्वर क्लोराइड को दोस्तों हॉर्न सिल्वर के नाम से भी जाना जाता है। ये चारों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनको आप अच्छे से याद कर लीजिए, ये Exam में बार बार पूछे जाते हैं। ठीक इसी प्रकार अगला question देखते हैं। ये question कह रहा है नाभिकीय विखंडन किसके टकराने से होता है। Option A proton, option B electron, option C neutron, option D none of these. Friend इस question का आंसर होगा ऑप्शन सी नाभिकीय विखंडन न्यूट्रॉन के टकराने से होता है। फ्रेंड इस प्रक्रिया में एक यूरेनियम 235 रेडियो एक्टिव परमाणु एक न्यूट्रॉन को एब्जॉर्ब करके दो नए एटम में टूटता है और ऊर्जा मुक्त करता है। इस प्रक्रिया को ही दोस्तों नाभिकीय विखंडन कहा जाता है। इसी प्रकार अगला question देखते हैं फ्रेंड। ये question कह रहा है निम्न में से किसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा है। Option A cosmic ray, option B X ray, option C radio wave, option D microwave. Friend इस question का आंसर होगा ऑप्शन ए सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी कॉस्मिक रे की होती है। तो देखिए दोस्तों सबसे ज़्यादा कॉस्मिक रे की होती है, उसके बाद गामा रे की होती है, उसके बाद एक्स रे की होती है, उसके बाद अल्ट्रावायलेट रे की होती है दोस्तों, और उसके बाद आता है नंबर विजिबल रे का, और उसके बाद नंबर आता है इंफ्रा रे का, और उसके बाद नंबर आता है माइक्रोवेव का, और लास्ट में नंबर आता है रेडियो वेव का। तो सबसे कम फ्रीक्वेंसी दोस्तों रेडियो वेव की होती है और सबसे ज़्यादा होती है कॉस्मिक रे की।
दोस्तों आपको ये सीक्वेंस याद रखना है और एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि फ्रीक्वेंसी बढ़ने के साथ साथ वेव की एनर्जी भी बढ़ती जाती है। अर्थात ये question ऐसे भी बन सकता है कि सबसे ज़्यादा एनर्जी किस वेव की होती है, तो दोस्तों कॉस्मिक रे की सबसे ज़्यादा एनर्जी होती है और फ्रीक्वेंसी भी सबसे ज़्यादा होती है। ये सीक्वेंस आप नोट कर लीजिए फ्रेंड। इसी प्रकार अगला question लेते हैं। ये question कह रहा है निम्न में से कौन सी नोबल गैस वातावरण में नहीं पाई जाती है? Option A argon, option B krypton, option C radon, option D xenon. तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन सी, इनमें से रेडॉन नोबल गैस वातावरण में नहीं पाई जाती है। ठीक इसी प्रकार अगला question देखते हैं। ये question कह रहा है यदि एक एम द्रव्यमान का प्रोटॉन प्रकाशीय वेग से गतिमान हो तो इसका द्रव्यमान होगा। ऑप्शन ए अपरिवर्तित, ऑप्शन बी शून्य हो जाएगा, ऑप्शन सी अनंत हो जाएगा, ऑप्शन डी अधिक किंतु सीमित। तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन सी, यदि प्रोटॉन प्रकाशीय वेग से गतिमान हो तो उसका द्रव्यमान अनंत हो जाएगा। ये दोस्तों इस हिसाब से दिया जाता है कि गतिमान वस्तु का द्रव्यमान m बराबर होता है m naught divide by under root one minus V square बटा सी स्क्वायर, जहाँ पे एम नॉट दोस्तों उसका रेस्ट द्रव्यमान है और v उस वस्तु की वेलोसिटी है और c प्रकाश का वेग है। तो दोस्तों जब ये वेलोसिटी c के बराबर हो जाएगी तो वस्तु का द्रव्यमान अनंत हो जाएगा, लेकिन फ्रेंड प्रैक्टिकली ऐसा अभी तक पॉसिबल नहीं है। इसी प्रकार अगला question लेते हैं। ये question कह रहा है दर्पण का सिल्वरीकरण करने में किस कार्बोहाइड्रेट का प्रयोग किया जाता है? Option A sucrose, option B maltose, option C glucose, option D fructose. तो फ्रेंड इस question का आंसर होगा ऑप्शन सी, दर्पण का सिल्वरीकरण करने में ग्लूकोज का प्रयोग किया जाता है। ये एक रिड्यूसिंग एजेंट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों, जो द्रव सिल्वर आयन को मेटल में कन्वर्ट कर देता है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। साथ ही यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।